सो आइए हम पढ़ेंगे पहला कुरिन्थियों उसका चौदह अध्याय उसके तीन वचन में देखेंगे बाइबल में वहां पर क्या लिखा गया है। परंतु जो भविष्यवाणी करता है वह मनुष्यों से उन्नति, उपदेश और शांति की बातें करते हैं। आज परमेश्वर आपको बताने जा रहा है भविष्यवाणी कैसे काम करती है और हम भविष्यवाणी को रियलिटी में अपने जीवन में कैसे स्वीकार कर सकते हैं। सब बोले hallelujah. How to turn prophecy into reality, कैसे हम प्रोफेसी को अपने जीवन में ग्रहण करें। आज कई लोगों के लिए चर्च में प्रोफेसी होती है, लेकिन कई लोगों को पता नहीं है कि उस भविष्यवाणी का बेनिफिट कैसे लेना है, उस प्रोफेसी को कैसे रिसीव करना है। आज परमेश्वर आपको इस वचन से सिखाने वाला है कि आप प्रोफेसी को कैसे रिसीव कर सकते हैं, आप प्रोफेसी को रियलिटी में कैसे अपने जीवन में तब्दील कर सकते हैं, कैसे वो हकीकत बनेगी। सब बोले हालेलुया। वचन में लिखा, परंतु जो भविष्यवाणी करता है वह मनुष्यों से उन्नति, उपदेश और शांति की बातें करता है। वन एनी वन प्रोफेसीज, कोई भी व्यक्ति जब भविष्यवाणी करता है, बाइबल कहती है वो मनुष्यों से, कलीसिया से, लोगों से क्या करता है? उन्नति, उपदेश और शांति की बातें करता है। तीन चीजें भविष्यवाणी के अंदर होती हैं, उन्नति, उपदेश और शांति। सब बोले हालेलुया। जब कोई भी व्यक्ति भविष्यवाणी करता है, इस चीज को याद रखना है कि उसकी भविष्यवाणी में क्या मटेरियल है, वो भविष्यवाणी में क्या बोल रहा है। आज आप देखें कि बहुत सारे लोग भविष्यवाणी करते हैं और आजकल तो ट्रेंड चल पड़ा है कि हर एक व्यक्ति भविष्यवाणी कर रहा है। कितने लोगों ने सुना है कि आजकल बहुत लोग भविष्यवाणी करते हैं? आपने सुना कि नहीं सुना है? यहां तक कि जिन लोगों को बाइबल का एबीसी नहीं आता है वो भी भविष्यवाणी करते हैं। यहां तक जिन लोगों का जीवन प्रभु में मजबूत नहीं है या जो परमेश्वर के आत्मा में नहीं है वो भी भविष्यवाणी करते हैं। लेकिन वचन में क्या लिखा है कि भविष्यवाणी कोई आसान चीज नहीं है। परमेश्वर के दास लोग जब भविष्यवाणी करने के लिए जाते थे तो वो सबसे पहले कई कई साल खुदा के साथ सेवा करते थे, वो जंगलों में रहते थे, वो अपने आप को अकेला रखते थे। नबी तैयार होना आसान काम नहीं। नबी जंगलों में तैयार होते थे, नबी तपस्या करते थे, नबी जो थे वो मेहनत करते थे, तब जाकर के उनके जीवन में वरदान आते थे, तब जाकर उनके शब्दों में समर्थ आती थी। लेकिन आज के समय में आप कुछ लोगों को देख सकते हैं जिन्होंने भविष्यवाणी को एक हल्की चीज समझ रखा है। वो हमेशा किसी को भी कुछ भी भविष्यवाणी कर देते हैं। वो आजकल ऐसे देखेंगे आप किसी को भी पकड़ लेंगे और कुछ भी बोल देंगे। लेकिन याद रखें, जब एक नबी की, जब एक सच्चे खुदा के दास की प्रोफेसी होती है, उसके शब्दों में समर्थ होती है और वो आपकी लाइफ में पूरे भी होते हैं यीशु मसीह के नाम में। जोर से बोलेंगे हालेलुया।
सो पहले समय जो प्रभु के दास लोग थे वो जंगलों में जाते थे, मेहनत करते थे और फिर वहां पर जाकर अपने आप को तैयार करते थे। बाइबल में लिखा एलिया नबी कहां रहता था? जंगलों में। अलीशा कहां रहता था? जंगलों में। यीशु मसीह कहां रहे? जंगलों में। बाइबल में आप बहुत सारे अपने परमेश्वर के दास और दासियों को देखोगे। मूसा चालीस साल तक भेड़ों को चराता रहा, कहां पर? जंगलों में, विल्डरनेस में। क्योंकि खुदावंद एक सेक्रीफाइस मांगता है, परमेश्वर एक प्राइज मांगता है। अगर खुदा बिना मेहनत के सबको ऐसे ही वरदान देने लग जाए तो यहां पे हर कोई व्यक्ति प्रॉफिट बन जाएगा, अपोस्टल बन जाएगा। अगर बिना मेहनत के, बिना दाम दिए खुदा सबको इस्तेमाल करने लगे तो फिर तो हॉस्पिटल भी बंद हो जाएंगे और घर घर में मुर्दे जिंदा होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन परमेश्वर कहता है मैं अपना काम करूंगा, लेकिन उसकी मेहनत के अनुसार ही करूंगा। जोर से बोले हालेलुया। अगर आप दो घंटे प्रार्थना करते हैं, आपको दो घंटे के अनुसार ही प्रभु आशीष देगा। अगर आप 24 घंटे प्रभु के साथ रहते हैं, आपको 24 घंटे के अनुसार ही अभिषेक मिलेगा। आप जितना समय, अगर आप अपनी पूरी लाइफ परमेश्वर को देते हैं तो पूरी लाइफ का फल भी परमेश्वर आपको देगा। बोलो आमीन। जितना समय आप प्रभु के साथ बिताओगे, आपके अंदर उतनी पावर बढ़ेगी, आपके अंदर उतना परमेश्वर का समर्थ गेन होता जाएगा। नबी लोग भविष्यवाणी का वरदान इसलिए पाए, उन्होंने बोला आकाश बंद हो गया, उन्होंने बोला विपत्तियां आ गई, नबियों ने बोला मुर्दे जिंदा हो गए, नबियों ने बोला परमेश्वर ने बड़े बड़े काम कर दिए। क्यों? क्योंकि उन नबियों ने प्रभु के साथ समय बिताया, खुदा के साथ उन्होंने टाइम गुजारा। आज कुछ लोग भविष्यवाणी को जाने बिना ही भविष्यवाणी करते हैं, वो भविष्यवाणी आपके लिए खतरनाक हो सकती है, उल्टा आपकी लाइफ में ही काम करेगी। पौलुस कुरिन्थियों की कलीसिया को लिखता है कि जब प्रोफेसी, जब भविष्यवाणी होती है तो वो उन्नति, उपदेश और शांति के लिए होती है। सब बोले हालेलुया, जोर से बोले हालेलुया। जब भी भविष्यवाणी परमेश्वर का आत्मा करता है तो वो उन्नति, उपदेश और शांति के लिए होनी चाहिए। बाइबल कहती है जब प्रोफेसी आती है तो प्रोफेसी हमें ग्रो अप करती है, हमें एडिफाई करती है। प्रोफेसी हमारे जीवन में आशा लेकर आती है। यहां पे कई लोग बैठे हैं जिनके जीवन में प्रभु ने मेरे द्वारा प्रोफेसी की और वो प्रोफेसी पूरी भी हुई। बहुत सारे ऐसे लोग बैठे हैं जिनके जीवन में सारे काम बंद थे, प्रभु ने मुझे बोला, मैंने उनके बारे में बोला, आज उनके काम खुल गए। बहुत सारे ऐसे लोग थे जो मौत के मुंह से निकल कर आए हैं, भविष्यवाणी के बाद, प्रोफेटिक वर्ड के बाद उनके अनहोने काम भी हो गए। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि जो प्रोफेसी उन्नति के लिए होती है वो आपको तरक्की देती है। जोर से बोले हालेलुया। कई लोग प्रोफेसी करेंगे, वो दूसरे के नुकसान के लिए करेंगे, वो दूसरे के हानि के लिए प्रोफेसी करेंगे।
कई लोग प्रोफेसी करते हैं, छह महीने बाद तेरी मौत हो जाएगी। एक बहन ने भविष्यवाणी की किसी के लिए, उसने कहा तेरे बेटे की डेथ हो जाएगी। वो बेचारी सोचने लगी, उसको डिप्रेशन हो गया। परमेश्वर इस तरह की भविष्यवाणी के लिए मना करता है। प्रभु कहते हैं भविष्यवाणी उन्नति के लिए, शांति के लिए होती है, और जो शांति और उन्नति के लिए भविष्यवाणी होती है वो लोगों की लाइफ में काम भी करती है, क्योंकि वो बाइबल के अनुसार है। बोलो हालेलुया, जोर से बोलो हालेलुया। आज जो लोग ऐसे ही प्रोफेसीज करते हैं, जो लोग ऐसे ही भविष्यवाणी करते हैं, परमेश्वर का आत्मा उनको ये कहता है कि बिना भविष्यवाणी को जाने आप भविष्यवाणी करेंगे तो उल्टा आपका नुकसान होगा। हाँ, बाइबल में एक चीज जरूर लिखी है कि हम किसी के पीछे या किसी के शरीर को शैतान के वश में कर सकते हैं। हमारे पास इतनी पावर है कि हम किसी के पीछे या किसी को शैतान के वश में कर सकते हैं, क्योंकि प्रेरित पौलुस ने भी कुछ लोगों को शैतान के हवाले किया था जो लोग चर्च में गलत शिक्षा दे रहे थे। बाइबल में आप पत्रियों को पढ़ेंगे आपको पता चल जाएगा। वहां पे लिखा पौलुस ने कुछ लोगों को शैतान के हवाले कर दिया, उनकी बॉडीज को, ताकि वो शारीरिक तौर से दुख पाएं और आत्मा बचाई जाए, उनका आत्मा सेव हो सके। सब बोले हालेलुया। इसलिए भविष्यवाणी उन्नति के लिए, तरक्की के लिए। वो कहता जब तुम भविष्यवाणी करते हो, प्रोफेसी करते हो, तो प्रोफेसी उन्नति के लिए होनी चाहिए। भविष्यवाणी परमेश्वर की आवाज है, यह प्रभु का संदेश है। जब भविष्यवाणी होती है तो परमेश्वर अपनी आवाज आपके बीच में भेजता है। जब मैं आपको कुछ बोल रहा हूं वो प्रभु का संदेश आपके लिए है। आपने देखा कई बार मैं लोगों को चेतावनी देता हूं, परमेश्वर मुझे ये बात कह रहा है, तुम्हारे जीवन में ये कमी है, इसको दूर करो। वो खुदा की आवाज होती है जो प्रभु आपको चेतावनी देता है। कई बहनें चंगी नहीं होती हैं, उनको Healing नहीं मिलती है, परमेश्वर भविष्यवाणी के द्वारा उनको चंगाई के वचन देता है कि प्रभु का आत्मा कह रहा है तुम्हारे जीवन में ये कमी है, इस कमी को दूर करो, प्रभु तुम्हें आशीष देने के लिए जा रहा है। सो भविष्यवाणी खुदा की आवाज है, यह प्रभु का संदेश है। भविष्यवाणी कंफर्मेशन है, भविष्यवाणी एक रोड मैप है। जब प्रोफेसी आपके लिए होती है आपको समझ लगती है मैंने क्या करना है। जोर से बोलो हालेलुया। एक लड़का था, उसने वीजा अप्लाई किया, उसका वीजा नहीं लगा। मेरे पास आया, उसने मुझे कहा अपोस्टल जी मेरे लिए प्रार्थना करो मेरा वीजा लग जाए। मैंने फिर प्रार्थना की, फिर उसका वीजा नहीं लगा। वो फिर दोबारा आया, मैंने प्रभु से प्रार्थना करके पूछा प्रभु मुझे बताइए कि इसका वीजा क्यों नहीं लग रहा है। परमेश्वर ने कहा कि जब ये बाहर जाएगा तो बाहर जाकर ये इतना ब्लेस नहीं होगा जितना ब्लेस इसको मैं यहां इंडिया में ही करना चाहता हूं। अब उस लड़के की गरारी उसकी कुंडी कहां पे फंसी हुई थी कि मेरे को तो बाहर ही जाना है, मुझे इंडिया में रहना नहीं। परमेश्वर चाहता है कि तू बाहर ना जाए, तू इंडिया में रहे। कई बार प्रोफेसी हमको कड़वी लगती है, कई बार भविष्यवाणी के वचन हमें अच्छे नहीं लगते। आजकल कुछ लोग चाहते मेरे मतलब की भविष्यवाणी हो, लेकिन परमेश्वर कई बार भविष्यवाणी करता है, उसमें कड़वाहट होती है, वो अपनी इच्छा को पूरा करना चाहता, ना कि उस इंसान की। अगर उस इंसान की इच्छा पूरी होगी तो उसमें नुकसान होगा, अगर प्रभु की इच्छा पूरी होगी तो उसमें बेनिफिट होगा, उसमें भलाई प्रकट होगी। सब बोलेंगे हालेलुया। तो वो लड़का बोला कि मेरे को तो बाहर ही जाना है, लेकिन परमेश्वर की आत्मा ने कहा नहीं, तुझे बाहर नहीं जाना, मैं तुझे यहां पे बहुत सारी आशीष दूंगा। उसने प्रभु के वचन को माना नहीं, वो दोबारा दोबारा अप्लाई करता रहा, लेकिन उसको आज तक वीजा नहीं मिला। आज परमेश्वर इस गवाही से, इस टेस्टमनी से आपको यह बताता है कि हमें प्रभु की आवाज को सुनना है। प्रभु भविष्यवाणी के द्वारा भी हमसे बात करते हैं, अपने वर्ड से भी हमसे बात करते हैं। और प्रोफेसी क्या है? एक रोड मैप है, कंफर्मेशन है। वो आपकी मैरिज के बारे में भी आपको भविष्यवाणी के द्वारा कंफर्मेशन दे सकता है। आपकी नौकरी, आपकी जॉब के बारे में, आपके आत्मिक जीवन के बारे में भविष्यवाणी के द्वारा आपको कंफर्मेशन दे सकता है। एक लड़का था, मैंने उसके लिए प्रोफेसी की और वो मेरे पैरों में गिर गया। वो कह रहा था कि अपोस्टल जी, जब मैं आया था मैं सेम ऐसे ही सोच रहा था कि अगर मैन ऑफ गॉड मुझे ये बात कहेंगे तो मैं समझ लूंगा कि मुझे यही काम करना है और कुछ नहीं करना है। खुदा ने उसको कंफर्मेशन दी और जैसे उसको कंफर्मेशन मिली, मोहर लग गई, उसको श्योर हो गया कि यही मेरा काम है जो प्रभु ने मुझे चुना है। सो परमेश्वर भविष्यवाणी के द्वारा बात करने वाला प्रभु है और बाइबल भविष्यवाणियों से भरी हुई है। बाइबल को हम भविष्यवाणियों की किताब कह सकते हैं। This is the book of prophecies. सृष्टि की शुरुआत से लेकर दुनिया के अंत तक यह भविष्यवाणियों से भरी हुई है। भविष्यवाणी का मतलब है एक व्यक्ति जब पवित्र आत्मा से भरता है, जब खुदा के अभिषेक से भरता है, तो प्रभु उसे इनकरेज करता है कि बोल, और फिर वो बोलता है। आइए एक वचन को पढ़ेंगे, दूसरा पतरस उसका एक अध्याय उसके 21 वचन में, क्योंकि कोई भी भविष्यवाणी मनुष्य की इच्छा से कभी नहीं हुई, पर भक्त जन पवित्र आत्मा से भरकर उबारे जाकर परमेश्वर की ओर से बोलते थे। सब बोले आमीन। कोई भी भविष्यवाणी बाइबल कहती मनुष्य की इच्छा से नहीं, पर पवित्र आत्मा के उभारे जाने से होता है। When someone prophesies, he not do himself but by encouraging of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा की इनकरेजमेंट से यह होता है। पवित्र आत्मा उनके अंदर बात करता है कि तू इस तरह की प्रोफेसी कर, तू बोल। कई बार मैं प्रोफेसी कई लोगों पर नहीं करना चाहता हूं, लेकिन प्रभु का आत्मा मुझे पीछे से उभारता है, बोल, इसके बारे में बोल, इस बहन के बारे में ऐसा कह, इस भाई के बारे में ऐसा कह।
प्रभु का आत्मा पीछे से उभारता है, वो मुझे इनकरेज करता है, इसकी लाइफ में ये समस्या है, उसकी लाइफ में ये समस्या है, इनके बारे में बोल, ताकि ये लोग विश्वास करें कि परमेश्वर इनके जीवन में कुछ करना चाहता है। और जैसे ही उनके लिए प्रोफेसी होती है जो पवित्र आत्मा के द्वारा आती है, उनकी लाइफ कुछ ही दिनों में बदलना शुरू हो जाती है। और यहां पे क्या लिखा है, कोई भी व्यक्ति अपनी इच्छा से भविष्यवाणी नहीं करता, जो पवित्र आत्मा से भरा है वही पवित्र आत्मा के द्वारा इनकरेज होकर प्रोफेसी करता है। मेरे प्रियो, प्रोफेसी एक बहुत बहुमूल्य चीज है। It's very important in church. ये चर्च में बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके द्वारा चर्च में बहुत बड़ा प्रभाव आता है, इसके द्वारा चर्च में बहुत बड़ी ब्लेसिंग आती, बाइबल ऐसा कहती है। जोर से बोलो हालेलुया। आप कई चर्चेस को देख सकते हैं, उनमें प्रोफेसी नहीं, क्योंकि प्रोफेसी का गिफ्ट उनके पास नहीं है। वो मेहनत नहीं करते, दुआ नहीं करते, वो खुदा के कदमों में झुकते नहीं है, वो अपने आप को प्रभु के सामने नहीं लेकर आते, इसलिए प्रोफेसी का वरदान उनकी लाइफ में काम नहीं करता। लेकिन जब आप विश्वास करेंगे, प्रभु के साथ समय बिताएंगे, और कोई भी व्यक्ति जब प्रोफेसी करता है वो पवित्र आत्मा से उभार कर करता है, तो वो प्रोफेसी हंड्रेड परसेंट उसकी लाइफ में पूरी भी होती है। जोर से बोले हालेलुया, जोर से बोलेंगे आमीन। आप पुराने नियम में देख सकते हैं, कितने लोग पुराने भविष्यवक्ताओं के बारे में जानते हैं बाइबल में, बहुत बड़े बड़े भविष्यवक्ता। मूसा क्या था एक, बोलो मूसा क्या था एक भविष्यवक्ता। अलीशा क्या था? भविष्यवक्ता। एलिया क्या था? भविष्यवक्ता। योना, मीका, नहूम, हबक्कूक, कितने बड़े बड़े नबी, यिर्मयाह, यशायाह, हिजकिएल, दानियेल, ये सब प्रभु के नबी हुए। परमेश्वर ने इन्हें एक इंस्ट्रूमेंट बनाया था और खुदा इन्हें भेजता था अपने स्थान पर, अपनी जगह पर। जब कोई व्यक्ति प्रोफेसी करता है, याद रखें कि वो खुद नहीं जा रहा है, खुदा इनविजिबल तरीके से उसके साथ जा रहा है भविष्यवाणी करने के लिए। परमेश्वर ने नबियों को इसलिए ठहराया था ताकि वो अपनी बात उन्हें दे और वो खुदा की बात लोगों तक लेकर जा सके। जोर से बोलेंगे हालेलुया। आज परमेश्वर ने पास्टर ठहराए हैं, प्रभु ने आज नबी ठहराए हैं, क्योंकि खुदा डायरेक्ट लोगों से बात नहीं करता है, वो अपने दास के द्वारा बात करता है, वो अपने नबी के द्वारा बात करता है। आप देखें, खुदा जब मूसा को बोलता था, क्या कहता था? मूसा जा और फिरौन को जाके यह बोल दे कि मेरे लोगों को जाने दे। खुदा खुद नहीं जा रहा है, वो किसको भेज रहा है? मूसा को। मतलब कि परमेश्वर खुद अपने नबी के द्वारा काम कर रहे हैं, अपने भविष्यवक्ता को अपने स्थान पर भेज रहा है। यह बहुत बड़ी बात है। जोर से बोलेंगे हालेलुया, जोर से बोलेंगे हालेलुया, हालेलुया। बड़ा तो ब्लेसिंग आपकी है।
सो परमेश्वर प्रोफेसी के द्वारा अपने दास को यूज करते हैं, जैसे उसने पुराने समय में नबियों को इस्तेमाल किया। आप बाइबल में देखो, ऐसे ऐसे नबी थे खुदा के जो गुप्त कमरे की बातें भी सुन लेते थे। अगर मैं यहां पे बैठा हूं तो मैं कई कई किलोमीटर दूर तक जो वहां पे सलाह हो रही है, जो वहां पे डिस्कशन हो रही है, मैं उनको सुन सकता हूं। यह भविष्यवाणी का और गुप्त भेद का वरदान है जो काम करता है। यह बहुत बड़ी बात है। बाइबल कहती परमेश्वर का एक ऐसा दास हुआ जिसका नाम अलीशा था। अलीशा के पास ऐसा वरदान था कि वो गुप्त बातों को सुन लेता था। अगर कोई कमरे में चुगली भी कर रहा है, कोई फुसर फुसर भी कर रहा है, तो अलीशा को पता चल जाएगा कि क्या गड़बड़ चल रही है। समझ आ रही कि नहीं आ रही? अगर मैं कहता हूं ये वरदान सबको मिल जाए तो प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। <laughs> सब बोलेंगे हालेलुया। वाइफ अपने पति को बोलेगी मेरे को पता है तू रात मेरे बारे में क्या सोच रहा था। पति बोलेगा मुझे पता है कल तू कितने का सूट लेके आई। ऐसे नहीं काम होगा। वरदान सिर्फ स्पेसिफिक जगहों पर काम करता है जहां पर वरदान की जरूरत है। इसलिए परमेश्वर सबको वो वरदान नहीं देता है। उसको पता है ये तो गाड़ी में हवा भरने के लिए, डंगरों को पट्ठे डालने के लिए, चारा लाने के लिए, घर का काम करने के लिए भविष्यवाणी और मेरे वरदानों को यूज करेंगे। कितने जनों को समझ आ रही? जोर से बोलेंगे हालेलुया। प्रभु के वरदान, उसके भेद के वरदान, उसकी भविष्यवाणियों के वरदान सिर्फ वहां पर काम करते हैं जहां पर वेरी नेसेसरी है, जहां पे बहुत सख्त जरूरत है। तो खुदा ऐसे अपने नबियों को तैयार करता था जो कमरे में हो रही बातों को जान लेते थे। बाइबल कहती है अराम का राजा जब इसराइल पर युद्ध कर रहा था, उसने क्या किया? मोआबियों को, मोनियों को और सीर के पहाड़ी राजाओं को तैयार किया और उन सबको तैयार करके सामरिया पर, इज़राइल पर चढ़ाई करने लगा। और उसने क्या कहा, हम क्या करेंगे, डेरे डाल के इज़राइल के बाहर, सामरिया के बाहर बैठ जाएंगे और जब भी हमें मौका मिलेगा हम उन लोगों पर वार करेंगे, अटैक करेंगे। अब जब भी वो अटैक करने लग जाते थे उनका प्लान फेल हो जाता था। उन जहां पर भी वो डेरे डालते थे इसराइलियों को पता चल जाता था। तो अराम के राजा ने पता क्या किया, उसने अपने कुछ जसूसों को भेजा और उसने क्या कहा, जाकर देखो क्या बात है, उनको हमारे सीक्रेट कैसे पता चल रही, हमारी गुप्त बातें उनको कैसे पता चल रही है, हमने कब जाना है, कब हमने घोड़े लेकर निकलना है, कब हमने हमला करना है, हमारा रात का और दिन का क्या प्रोग्राम है।
कौन इस बात की इंफॉर्मेशन देता है? क्या हमारे बीच में कोई धोखेबाज तो नहीं? कितने जनों को समझ आ रही मेरी बात की? आइए हम बाइबल में देखेंगे। दूसरा राजाओं की किताब उसके छह अध्याय उसके आठ वचन से लेकर उसके बारह वचन तक। और अराम का राजा इसराइल से युद्ध कर रहा था और संपत्ति करके अपने कर्मचारियों से कहा कि अमुक स्थान पर मेरी छावनी होगी। तब परमेश्वर के भक्त ने इसराइल के राजा के पास कहला भेजा कि चौकसी कर और अमुक स्थान से होकर ना जाना, क्योंकि वहां अरामी चढ़ाई करने वाले हैं। तब इसराइल के राजा ने उस स्थान को जिसकी चर्चा वे करके परमेश्वर के भक्त ने उसे चिताया था भेजकर अपनी रक्षा की, अपने आप को बचाया। और उस प्रकार एक दो बार नहीं वरन बहुत बार ऐसा हुआ। इस कारण अराम के राजा का मन बहुत घबरा गया। सो उसने अपने कर्मचारियों को बुलाकर उनसे पूछा, क्या तुम मुझे ना बताओगे कि हम लोगों में से कौन इसराइल के राजा की ओर है? उसने एक कर्मचारी से कहा, मेरे प्रभु, हे मेरे राजा, ऐसा नहीं, अलीशा जो इसराइल का भविष्यवक्ता है वह इसराइल के राजा को बातें भी बताया करता है जो तू शयन की कोठरी में बोलता है। सब बोले हालेलुया। वो कहता है प्रभु हमारे बीच में कोई भी कपटी या हमारे बीच में कोई धोखेबाज व्यक्ति नहीं है, पर इसराइल में एक ऐसा नबी है जिसका नाम अलीशा है, जो तू अपनी कोठरी में अपने कमरे में गुप्त बातें सोचता और करता है, उसको वो भी पता चल जाती है। सब बोलेंगे हालेलुया। ये परमेश्वर की समर्थ है। ऐसे खुदा के नबी थे, ऐसे वो प्रभु के दास थे जो वेद की बातें बोलते थे और समझते थे। गुप्त स्थानों में जो सीक्रेट बातें शेयर की जाती थी वो वो भी जानते थे। ऐसा नबी अलीशा हुआ, देखो वो गुप्त की बातों को जान रहा है। हाँ क्या बात है, देखो जोर से बोलेंगे हालेलुया। सोच कर देखो कैसी बात है, सोच कर देखो कैसी बात है। मैं कहता हूं अगर आज के टाइम में ऐसे नबी हों तो मजा आ जाए, लेकिन सबके वरदान अलग अलग है, सबके गिफ्ट अलग अलग है। जोर से बोलेंगे हालेलुया। सो भविष्यवाणी अलीशा जैसे नबी करते थे, मूसा जैसे नबी करते थे प्रोफेसीज, और उनकी प्रोफेसीज बहुत प्रभावित होती थी। पुराने नियम में एक बहुत बड़ी भविष्यवाणी है। जब आप दूसरे राजाओं की किताब पढ़ोगे, वहां का सात अध्याय उसके एक वचन से लेकर उसके सोलह वचन तक लिखा है। तब अलीशा ने कहा, यहोवा का वचन सुनो, यहोवा यूं कहता है कि कल इसी समय शिमरोन के फाटक में सया भर मैदा और एक शकेल में जौ, दो सया भर भी एक शकेल में बिकेगा। तब उस सरदार ने जिसके हाथ पर राजा तकिया करता था, परमेश्वर के भगत को उत्तर देकर कहा, सुन, चाहे यहोवा आकाश के झरोखे खोले तो भी ऐसा बात, ऐसी बात नहीं हो सकेगी। उसने कहा, सुन, तू यह अपनी आंखों से तो देखेगा परंतु अन्न में से कुछ खाने ना पाएगा। सब बोले हालेलुया।
अकाल पड़ा हुआ और प्रभु का दास क्या बोल रहा है कि एक बड़ा काम होगा, कल इसी समय यहां पर आटा भी बिकेगा, जौ भी बिकेगी। प्रभु के दास ने अकाल के समय में भविष्यवाणी कर दी और राजा का एक कर्मचारी है जो राजा के बिल्कुल नजदीक रहता है, वो उसको मजाक करके क्या कहने लगा, ऐसा कभी नहीं हो सकता, इतना बड़ा अकाल है, लोगों के पास एक दाना तक नहीं है और तू सया बार मैदे की बात कर रहे है, तू दो बार जौ की बात कर रहा है, ऐसा कैसे हो सकता है? कभी-कभी हमारे जीवन में कुछ चीजें हमें इंपॉसिबल लगती है, लेकिन वो चीजें प्रभु के लिए इंपॉसिबल नहीं होती है। कई बार हमें अपनी लाइफ में लगता है प्रभु ऐसे कैसे कर सकते हैं, अरे मेरा कैंसर तो बहुत बड़ा है, मेरी एचआईवी की बीमारी तो बहुत बड़ी है, मेरे ऊपर तो 18 लाख का कर्ज चढ़ा हुआ है। पिछले संडे आपने देखा एक भाई गवाही देने के लिए आया, उसने क्या गवाही दी? उसके बच्चे का कैंसर भी प्रभु ने ठीक किया और उसका 18 लाख रुपए का कर्ज भी उतर गया। ताली बजाओ मेरे प्रभु के लिए। कई बार कुछ चीजें हमें भी अपने जीवन में मुश्किल लगती है। प्रभु मैं नशे कैसे छोड़ पाऊंगा, प्रभु मैं इस पाप को कैसे छोड़ूंगा, परमेश्वर मेरा घर बनने वाला है। प्रभु का दास बोलता है तेरा घर बनेगा, वो कहता है ऐसे कैसे हो सकता है, अरे मेरे पास तो एक फूडी कौड़ी नहीं है, तो मेरा घर कैसे बनेगा, इसमें तो 10 लाख रुपए का खर्च आएगा। परमेश्वर का दास कहता है तेरा वीजा लगेगा, वो कहता है मेरा तो 4-5 बार पहले रिफ्यूजल हो चुका है, मेरा वीजा कैसे लग सकता है। कोई बहन को प्रभु का दास बोलता है तेरे बेबी ब्लेसिंग 100% परमेश्वर तुझे देगा, प्रभु तुझे पक्की बेबी ब्लेसिंग देगा। और कई बहनें सोचती मेरा आईवीएफ हो चुका है, अब आईवीएफ भी फेल हो गया, मेरी बच्चेदानी बड़ी कमजोर है, उसके अंदर रसोलियां हैं, सिस्ट हैं, बहुत तरह तरह की समस्याएं, मेरे बेबी कैसे हो सकता है। इस राजा के कर्मचारी ने नबी को बिल्कुल ऐसा ही कहा, ऐसे कैसे हो सकते हैं जहां पर पानी पीने के लिए नहीं है और एक अनाज का दाना खाने के लिए नहीं है, एक दिन में इतना बड़ा चमत्कार कैसे हो सकता है कि वहां पर परमेश्वर आशीषों की बारिश करना शुरू करे। लेकिन नबी ने उसको कहा तू यहां पे है और मैं भी, मैं भी यहां पे हूं, यहोवा का वचन है ये पूरा होकर रहेगा। जोर से बोलेंगे हालेलुया। आज बाइबल में आपको बहुत सारे वचन दिए गए हैं, प्रभु का आत्मा कह रहा है वो वचन आपकी लाइफ में पूरे होंगे यीशु मसीह के नाम में। जो वचन परमेश्वर ने आपको उन्नति के लिए दिए हैं वो पूरे होंगे यीशु मसीह के नाम में। खुदा के वचन की भविष्यवाणियां आपके जीवन में जो आपको लग रहा है पूरी नहीं होगी, मैं आपको बोल रहा हूं आपकी ब्लेसिंग पक्की है यीशु मसीह के नाम में। आपका छुटकारा, आपकी उन्नति पक्की है यीशु मसीह के नाम में। हो सकता है आज आपके पास जॉब नहीं, आपके पास नौकरी नहीं, आपके पास बच्चा नहीं, आपके पास घर नहीं, शैतान आपको सता रहा है, आपको रास्ते दिखाई नहीं दे रहे हैं, आपको लग रहा है मैं राइट जाऊं या लेफ्ट जाऊं, कौन मेरी सहायता करेगा, कौन मेरी मदद करेगा, मुझे सबने छोड़ दिया है, मेरे जीवन का कुछ नहीं हो सकता। आपको ऐसा लग रहा है परिस्थितियां सूख चुकी है, रास्ते दिखाई नहीं दे रहे हैं, लेकिन प्रभु का आत्मा कह रहा है मेरा खुदा ऐसा खुदा है जहां पर रास्ते नहीं होते हैं वो वहां पर रास्ते पैदा कर देता है यीशु मसीह के नाम में।
मेरा परमेश्वर ऐसा परमेश्वर है जहां पे लोग सोचते नहीं, वो सोच को पैदा कर देता है। वो सूखी जगहों से जल की धाराएं बहा देता है, वो लाल समंदर को दो हिस्सों में बांट देता है, वो शद्रक मेशक अबेदनगो को जलती हुई आग से निकाल लेता है, वो विधवा के घर में आशीष की बारिश कर देता है, वो बच्चों को पैदा कर सकता है, वो बूढ़ों को अनाज आशीष दे सकता है। आज खुदावंद कह रहा है आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ में अगर इस तरह की सिचुएशन है, प्रभु का आत्मा कह रहा है बड़ा काम होगा यीशु मसीह के नाम में। मैं आपको बोल रहा हूं बड़ा काम होगा यीशु मसीह के नाम में। लोग आपको कुछ भी बोलें, दुनिया आपको कुछ भी बोले, लेकिन मेरा खुदा करेगा, करेगा, करेगा और करेगा यीशु मसीह के नाम में। लोग कहते हैं जॉब नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट है। मैं आपको बोल रहा हूं, अगर विधवा के तोड़े से, अगर विधवा के मटके से आटा खत्म नहीं हो सकता है, उसकी कुप्पी से तेल खत्म नहीं हो सकता है, लोगों के पास नौकरी हो या ना हो, लोगों के पास जॉब हो या ना हो, पैसा हो या ना हो, काम हो या ना हो, लेकिन शेरों के बच्चे भूखे मर जाएंगे, प्रभु के लोगों को घटी नहीं होगी यीशु मसीह के नाम में। आप खुदा के लोग हैं, आमीन पड़ा तो ब्लेसिंग आपकी है। आप प्रभु के लोग हैं, आमीन पड़ा तो शैतान भाग रहा है। आप प्रभु के चुने हुए हैं, आमीन पड़ा तो बरकतें आ रही है यीशु मसीह के नाम में। नबी ने क्या कहा? ऐसा होगा। उसने कहा ऐसा कैसे हो सकता है? यहां पे लोगों के पास खाने के लिए अनाज नहीं, खाने के लिए लोगों के पास एक दाना नहीं। आज कभी-कभी हम भी कहते हैं प्रभु ऐसे कैसे हो सकता है, मेरे लिए ये इंपॉसिबल है। बाइबल कहती है जो चीजें इंसान के लिए मुश्किल है वो प्रभु के लिए मुश्किल नहीं है। वो चार दिन का लाजर लोगों के लिए मरा था, लेकिन यीशु के लिए सोया हुआ था। वो यायरस की बेटी लोगों के लिए मरी हुई थी, लेकिन यीशु मसीह के लिए सोई हुई थी। आज आपकी बरकतें, आज आपके काम, आपके बिजनेस, आपका भविष्य खतरे में हो सकता है। आपको रास्ते दिखाई नहीं दे रहे। प्रभु मेरी प्रमोशन कब होगी? प्रभु मैं इतनी मेहनत करके खा रहा हूं, कमा रहा हूं, मेरे बच्चों का क्या होगा? परमेश्वर का आत्मा कह रहा है बेटा भरोसा रख, तेरा खुदा तेरे लिए बड़े काम करेगा। जो अपनी कश्तियों को यीशु के सहारे छोड़ दिया करते हैं, खुद तूफान भी उन कश्तियों को किनारे छोड़ दिया करते हैं। जिन्होंने अपना सहारा प्रभु पर रखा है, प्रभु का आत्मा कह रहा है मैं उनको बचाने के लिए आ रहा हूं, मैं उनकी सहायता करने के लिए आ रहा हूं। कलीसिया अगले छह महीने आपके लिए ब्लेस्ड होने वाले हैं। ये 2024 आपकी उन्नति के लिए होने वाला है, आपकी उन्नति के लिए होने वाला है, आपके बच्चों की तरक्की के लिए होने वाला है, आपकी फाइनेंशियल ब्लेसिंग के लिए आने वाला है, आपके छुटकारे के लिए आने वाला है। ये प्रभु के दास के भविष्यवाणी के वचन है, ये पूरे होंगे यीशु मसीह के नाम में। जो चीजें आज मुश्किल लग रही वो आसान होंगी यीशु मसीह के नाम में। जो चीजें आज कठिन लग रही है वो सरल होंगी यीशु मसीह के नाम में।
अपने हाथों को उठाओ और बोले मैं रिसीव करता हूं, मैं रिसीव करता हूं। परमेश्वर का आत्मा कह रहा है आपके लिए बड़ा काम होने जा रहा है यीशु मसीह के नाम में। उस कर्मचारी ने परमेश्वर के नबी को मजाक किया, ऐसा कैसे हो सकता? आज भी कई लोग प्रभु के लोगों को मजाक करते हैं। वो कहते हैं ऐसा कैसे हो सकता है, रोगी कैसे चंगे हो सकते हैं, चर्च में चमत्कार कैसे हो सकता है? अरे भाई, तुम्हारे नहीं हो सकता तो इसका मतलब ये नहीं हमारे नहीं हो सकता। तुम्हारे नहीं होता लेकिन हमारे तो होता है। जोर से बोलेंगे हालेलुया। तुम अपने खुदा पे विश्वास करते हो कि वो चमत्कार नहीं कर सकता, लेकिन हम अपने खुदा पर विश्वास करते हैं कि वो चमत्कार करने की कुव्वत रखता है। जोर से बोलेंगे हालेलुया। कई बार हमारे मन में भी उस राजा के कर्मचारी की तरह विचार आ जाते हैं, प्रभु मेरी पत्नी बहुत बीमार है, ये कभी चल नहीं सकती, ऐसे कैसे? पीजीआई डॉक्टर ने जवाब दे दिया, बड़े-बड़े डॉक्टर्स ने तो इनकार कर दिया, इतना बड़ा काम यीशु कैसे कर सकता है? और यीशु क्या कहता है, बेटा बिल्कुल सही बोल रहा है तू, जैसा तेरा विश्वास है मैं वैसा ही करूंगा। अगर तेरा विश्वास है कि तू चंगा नहीं हो सकता तो मैं तुझे चंगा नहीं कर सकता। अगर तेरा विश्वास है कि मैं तुझे चंगा कर सकता हूं, तुझे ऊंचा उठा सकता हूं, तुम्हें यूसुफ की तरह चमका सकता हूं, तो मैं ये कर सकता हूं। जोर से बोलेंगे हालेलुया। आज जितने नौजवान यहां पे बैठे हैं, प्रभु का आत्मा कह रहा है आप शाइन होंगे यीशु मसीह के नाम में। आज जितने लोग यहां पे बैठे, मैं कमजोर हूं, मैं नादान हूं, मेरे अंदर शक्ति नहीं, मेरे अंदर बुद्धि नहीं, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं। मेरे प्रियो, मेरा परमेश्वर ऐसा परमेश्वर है जो फकीरों को राजा बना देता है और राजाओं को फकीर बना देता है। मेरा परमेश्वर ऐसा परमेश्वर है जो यूसुफ जैसों को उठाता है और मिस्र का राजा बना देता है। आज जितने लोग यहां पे बैठे हैं, आप किसी ऐसे स्थान पर नहीं आए जहां पर गालियां निकाली जा रही है, सिगरेट पी जा रही है, शराब पी जा रही है, नशा किया जा रहा है। आप ऐसी पवित्र जगह पर बैठे हैं जहां पर परमेश्वर के पवित्र दास 24-24 घंटे आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं और प्रभु का आत्मा कह रहा है आपके लिए वो दिन आने जा रहा है जब आपके विरोधी शर्मिंदे होंगे यीशु मसीह के नाम में। आपके लिए ऐसा दिन आने जा रहा है, आपके विरोधी देखेंगे आपकी बरकतों को यीशु मसीह के नाम में। प्रभु का आत्मा कह रहे हैं कभी अपने दुश्मनों को ऐसा नहीं बोलना कि तूने मेरा विरोध किया। उसको बोलना thank you भाई, तूने मेरा विरोध किया। अगर तू मेरा विरोध नहीं करता तो मैं यीशु पर विश्वास भी नहीं करता।
अगर उस 12 साल की लहू बहने वाली औरत को रोका ना जाता तो वो चंगी ना होती। बाइबल कहती उसको रोका गया। आज जितना आपको रोका जाता है, प्रभु का आत्मा कह रहा है आपकी बरकत उतनी बड़ी होगी यीशु मसीह के नाम में। मैं देख रहा हूं जिनके पेड़ों पर फल नहीं है, परमेश्वर कह रहा है लगने के लिए जा रहे हैं यीशु मसीह के नाम में। प्रभु के नबियों को मजाक करते हैं, आज भी करते हैं लोग कि नहीं करते? आज भी प्रभु के लोगों को मजाक करते हैं कि नहीं करते? तुम करो तो लीला, हम करें तो करेक्टर ढीला। लेकिन प्रभु के दास को यह मजाक कर रहा था, <laughs> ऐसे कैसे हो सकता है? अरे इतने सालों से खाने के लिए एक दाना नहीं है और सिर्फ कल एक दिन में इतना बड़ा चमत्कार कैसे हो सकता है? नबी ने उसको कहा, हे कर्मचारी मेरी बात ध्यान से सुन ले, दाने भी आएंगे, अनाज भी आएगा, जौ भी आएंगे, आशीष भी आएंगी, लेकिन ये प्रभु के दास की भविष्यवाणी है, दुनिया खाएगी पर तू नहीं खा सकेगा। ये भी भविष्यवाणी है, सुन ले। जब आप इस वचन को आगे जाकर पढ़ोगे, वचन में लिखा है अगले दिन, अगले दिन वहां पर बड़ा चमत्कार हुआ। खुदावंद ने क्या किया? परमेश्वर ने क्या किया? आसमान से अनाज नहीं बरसाया। प्रभु ने जमीन के नीचे से अनाज नहीं निकाला। प्रभु ने किसी व्यक्ति को वहां पर अनाज देने के लिए नहीं भेजा। परमेश्वर ने क्या काम किया? जो दुश्मन टेंट लगा के प्रभु के घरों के सामने बैठे थे, बाइबल में लिखा है परमेश्वर ने अपने स्वर्गदूतों को भेजा। उन स्वर्गदूतों ने आवाज लगाई, उन स्वर्गदूतों ने ऐसी सनसनाहट वहां पर मचा दी कि जितने भी दुश्मन थे अपने टेंट छोड़ के, अनाज छोड़ के, राशन छोड़ के, जौ छोड़ के, रोटी छोड़ के, सबके सब जान बचा के भाग गए। वहां पर चार कोढ़ी रहते थे। सब बोलो हालेलुया। बाइबल कहती चार कोढ़ी, चार कोढ़ी शहर से बाहर रहते थे, जिन्हें लोगों ने बाहर निकाल दिया था। अकाल का समय था। उन कोढ़ियों ने क्या कहा? अरे भाई हम यहां पर भूखे मर रहे हैं, या तो हम यहां पर भूखे बैठे मर जाएं, या फिर आओ चलें अरामियों की सेना में, अरामियों के टेंट में, छावनी में, यहां भी मर रहे हैं, क्यों ना हम वहां खा करके मर जाएं, नहीं तो यहां भूखे मर जाएंगे। वो उठे, वो गए, और जैसे उन्होंने जाकर देखा वहां पर कोई नहीं, वहां पर तो सोना ही सोना, वहां पर तो राशन ही राशन, वहां पर तो अनाज ही अनाज। आज परमेश्वर का आत्मा कह रहा है आपके जीवन में भी मेरा खुदा ऐसा करेगा यीशु मसीह के नाम में।
आज आपको लग रहा है प्रभु कहां से आएगा, प्रभु तीस लाख लोग हैं कहां से आएगा। प्रभु कह रहा है बेटा ऊपर देख, मन्ना आ रहा है स्वर्ग से, स्वर्ग से मन्ना आ रहा है तेरे लिए। उठा और खड़ा कर और बना ले और खा ले, तेरा परमेश्वर यहोवा मुहैया करने वाला प्रभु है। जोर से बोलेंगे hallelujah, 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 hallelujah. जब हमने नई नई सेवकाई शुरू की, जब हम हालेलुया बोलते थे तो लोग हमें मजाक करते थे। हम कहते थे हालेलुया, वो मजाक में हमें बोलते थे पर्दे बोइया। आपको पता बोइया किसको बोलते हैं? रोपड़ लैंग्वेज में बोइया बोलते जिसमें हम रोटियां रखते, रखते कि नहीं रखते? तो लोग बोलते थे, हम कहते थे हालेलुया, तो मजाक में बोलते थे पर्दे बोइया। तो आज सच में इतना बोइया भरा हुआ है कि हम लोगों को बांट रहे हैं। और परमेश्वर का आत्मा कह रहा है आपका भी बोइया ऐसे ही भरने वाला यीशु मसीह के नाम में। आप मांगने वाले नहीं, आप बांटने वाले होंगे। अपने हाथों को उठाओ। पिता, जितने लोगों ने हाथ उठाए, मैं इनके हाथों पर तेरे अभिषेक को मांगता हूं यीशु मसीह के नाम में। खुदावंद तेरा मसा ऐसा इनके हाथों पर आए कि गरीबी टूट जाए यीशु मसीह के नाम में। ये जो भी कमाई करेंगे, ये जो भी काम करेंगे मेरे यहोवा, तू बड़ा चमत्कार करेगा यीशु मसीह के नाम में। उसने कहा अनाज भी आएगा लेकिन तू देखने नहीं पाएगा। इन चार कोढ़ियों ने जाकर राजा को शोर मचाकर कहा, राजा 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 आओ मैं तुम्हें दिखाता हूं, देखो कितना अनाज, कितना आटा और कितने जौ हमको मिल गए हैं। राजा ने बोला ये जरूर दुश्मनों के साथ मिल गए हैं जो हमें उस छावनी में ले जाके फंसाना चाहते। उन्होंने कहा राजा ऐसी बात नहीं है, सचमुच हमें एक बहुत बड़ा खजाना मिल गया। राजा ने अपने कर्मचारियों के उसके साथ भेजा। जैसे ही वो उस छावनी में जाकर देखते हैं वहां पर दुश्मन अपने हथियार छोड़कर भाग चुके हैं। वहां पर कुछ नहीं, सिर्फ हीरे, चांदी, सोना, रोटी, जौ और अनाज ही अनाज है। मेरे प्रिय प्रियो, उन चार कोढ़ियों ने पेट भरकर खाया। वहां पर अनाज बिकने लगा, लोगों की इतनी भीड़ आ गई, धक्के बजने लगे। जिस कर्मचारी के लिए अलीशा ने भविष्यवाणी करके कहा था कि सब खाएंगे तू नहीं खाएगा, लोगों के पैरों के नीचे दब करके मर गया, लेकिन वो उस अनाज को नहीं खा सका। यह है भविष्यवाणी, यह है प्रोफेसी। जो मैन ऑफ गॉड कहता है वो पूरा होता है। हर चीज पास होती है, पास करवाने वाला होना चाहिए। भविष्यवाणी पूरी होती है, पूरी करवाने वाला होना चाहिए। विश्वास से बड़े काम होते हैं, विश्वास करने वाला बड़ा होना चाहिए। आज परमेश्वर का आत्मा करे आपकी लाइफ में मेरा प्रभु कुछ ऐसा करेगा। आज जो देख रहे हैं मेरे जीवन में कुछ नहीं हो सकता, बाइबल कहती है अहाब राजा को एलिया नबी ने भविष्यवाणी करके कहा मेरे कहे बिना ना तो मी बरसेगा ना ओस पड़ेगी। वहां पर अकाल पड़ गया।
कितने लोगों ने नए साल वाले दिन ये प्ले देखा था, एलिया नबी वाला? एलिया ने राजा को चेतावनी देकर कहा, मेरे बिना कहे ना तो मींह बरसेगा ना ओस पड़ेगी। राजा बोला, तेरे जैसे बीस घूमते हैं। राजा को घमंड हो गया, मैं राजा हूं, लेकिन प्रभु के दास की भविष्यवाणी पूरी हुई। अब क्या हुआ? वही राजा जो प्रभु के दास का मजाक करता था, अब प्रभु के दास को ढूंढ रहा है, उसके पीछे पीछे। अरे उसको पकड़ के लाओ, ये क्या बोल के गया है? अरे सारा देश भूखा मर रहा है, सोखा पड़ गया, फसलें सूख गई है, उसको ढूंढ के लाओ, वो कहां पर चला गया है। एक दिन राजा अहाब ने एलिया को ढूंढ लिया और एलिया ने कहा, राजा खुशी मना, खा और पी, तूने पश्चाताप किया, देख मेरा यहोवा परमेश्वर पानी बरसाने के लिए जा रहा है। उसने कहा अपने रथ के ऊपर बैठ और जल्दी से निकल जा, क्योंकि बहुत तेज बारिश आने वाली। राजा ने ऐसे ऐसे देखा, अरे ये नबी क्या बोल रहा है, कोई बादल नहीं दिखाई दे रही, पूरा दिन पूरा मौसम तो साफ है, कहीं पे बारिश तो दिखाई नहीं दे रही है। उसने कहा रथ जोत ले और चला जा, मैंने तुझे बोल दिया बारिश होने वाली है। उसने अपने चेले को बोला जा देख। उसने देखा कि एक बारिश का हाथ बना हुआ है। आज परमेश्वर का आत्मा कह रहा है आपके लिए भी एक चिन्ह परमेश्वर देने जा रहा है। आपकी बरकतों का चिन्ह आपके लिए आ रहा है, आपके छुटकारे का चिन्ह आपके लिए आ रहा है। वो छोटा सा हाथ एक बड़ा बादल बनेगा यीशु मसीह के नाम में। वो छोटा सा हाथ जो कुछ नहीं लग रहा है, प्रभु का आत्मा कह रहा है ये प्रभु के दास की भविष्यवाणी है, आपके जीवन में बड़ा बादल बनेगा यीशु मसीह के नाम में। परमेश्वर के दास ने बोला और बारिश ही बारिश हो गई। हमारा परमेश्वर भी भविष्यवाणी करता है। परमेश्वर ने अब्राहम से भविष्यवाणी करके क्या कहा था? तेरी प्रजा किसी पराये देश में 400 साल तक गुलाम होकर रह जाएगी। परमेश्वर ने अब्राहम को कहा और वो वचन पूरा हुआ। 70 लोग याकूब के साथ वहां पर गए थे, 70 लोग यूसुफ के साथ, यूसुफ वहां पर गया, उसके आगे घराना, 70 लोग उसके भाई, उसका पिता सब वहां पर पहुंचे। 70 लोगों से मिस्र में सिर्फ अनाज लेने गए थे, 400 साल तक गुलाम रहे और लगभग 30 लाख लोग बन गए। कितने जनों को समझ आ रही है? परमेश्वर की भविष्यवाणी पूरी हो गई, खुदा की प्रोफेसी पूरी होगी। उसने अब्राहम को क्या बोला? तेरी प्रजा गुलाम होगी, हो गई गुलाम। और फिर छुड़ाने वाला कौन था? मूसा। अब्राहम को भविष्यवाणी दी कि वो गुलाम होंगे, मूसा को खुदा ने खड़ा किया कि तू छुड़ा के उनको लेके आएगा। आज परमेश्वर भविष्यवाणियों को पूरा करने वाला खुदा है, वो खुद भी भविष्यवाणी करता है। हमारा यीशु मसीह भी भविष्यवाणी करता है। यीशु मसीह ने अपने मरने की भविष्यवाणी की। सब बोले हालेलुया। यीशु मसीह ने अपने मरने की भविष्यवाणी की, उसने अपने दफनाए जाने की भविष्यवाणी की और उसने अपने तीसरे दिन जिंदा होने की भविष्यवाणी भी की।
यीशु ने क्या कहा? मनुष्य का पुत्र पापियों के हाथ में फड़ाया जाएगा, पकड़वाया जाएगा, मारा जाएगा और तीसरे दिन फिर जिंदा हो जाएगा। बाइबल कहती यीशु मसीह पकड़वाया गया, यीशु मसीह मारा गया और यीशु की भविष्यवाणी पूरी हो गई, उसने जिंदा होकर भी दिखा दिया। सब बोलेंगे हालेलुया। यीशु मसीह ने पतरस के लिए भविष्यवाणी की और उसको कहा, आज रात मुर्गे के बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इनकार करेगा। यीशु मसीह की भविष्यवाणी पूरी हुई। पतरस ने तीन बार यीशु मसीह का इनकार किया। और यीशु मसीह की सबसे बड़ी भविष्यवाणी, उसने कहा मैं जाता हूं और तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूं, मैं आऊंगा और फिर तुम्हें अपने साथ भी लेकर जाऊंगा। और यह भविष्यवाणी भी पूरी होगी, यह प्रोफेसी भी पूरी होगी। सब बोले हालेलुया, सब बोले हालेलुया। आज जितने लोग परेशान हैं, दुखी हैं, परमेश्वर के आत्मा ने जो आपको बोला है, अड़े रहें और खड़े रहें, डटे रहें और हटे ना। परमेश्वर का आत्मा कह रहा है, शैतान चाहता है कि आप हट जाएं, शैतान चाहता है कि आप प्रभु से दूर हो जाएं। वो आपके मन में विचार पैदा करेगा, आपके मन में वो भावनाएं पैदा करेगा, आपके मन में ऐसी बातें लेके आएगा, अरे तू चर्च क्यों जाता है, तूने चर्च जाके क्या करना है, तेरे लिए परमेश्वर ने ऐसा नहीं किया, खुदा ने तुझे ये नहीं दिया, प्रभु ने तेरे लिए ऐसी ब्लेसिंग नहीं खोली, तू क्यों बार बार चर्च जाता है। शैतान आपके मन में बात करेगा। मेरे प्रियो, इसी तरह से शैतान ने यूसुफ के मन में भी बात की। जब उसके भाइयों ने उसको खड्डे में डाला, वो सोच रहा था प्रभु मेरे साथ यह क्या हो रहा है। शैतान कह रहा था तू अपने प्रभु को बुरा कह दे क्योंकि तू तो खड्डे में चला गया, तूने तो सपना देखा था कि सूरज चांद और तारे तेरे सामने झुकेंगे, लेकिन यह तो सब कुछ उल्टा हो रहा है। उसे मिस्र के हाथ में बेच दिया गया, उसके साथ उल्टा हो रहा था। पोतीपर की पत्नी ने उस पर इल्जाम लगा दिया और उसे जेल में डाल दिया, उसके लिए उल्टा हो रहा था। लेकिन जब आप खड्ड में जाते हैं, जब आप मिस्रियों के हाथ में बेचे जाते हैं, जब आप जेल में डाल दिए जाते हैं, जब आप पर दोष लगाए जाते हैं, वही टाइम होता है कि खुदा आपके जीवन में कुछ करने के लिए जा रहा है। जोर से बोलेंगे हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। बड़ा तो शैतान आपके पांव के नीचे है। जब आपके जीवन में ऐसा समय आता है, याद रखो, जिसकी प्रॉब्लम आज सबसे बड़ी है, परमेश्वर का आत्मा करे उसकी ब्लेसिंग सबसे बड़ी होगी। स्ट्रेस किस व्यक्ति को होता है? स्ट्रेस किस व्यक्ति को होता है? स्ट्रेस उस व्यक्ति को होता है जो व्यक्ति काम करता है।
जो मेहनत करता है, जिस पर बोझ है, जिसके जीवन में दर्शन है, स्ट्रेस उसको होता है। स्ट्रेस उसको नहीं होता जो खाता और बेड पर बैठकर वीडियो गेम खेलता है, उसको स्ट्रेस नहीं होता है। जो घर पर बैठकर टीवी देखता है, वेला रहता है, उसको स्ट्रेस नहीं होता। परमेश्वर का आत्मा करे, स्ट्रेस उसको होता है जो व्यक्ति काम करता है, जिसके जीवन में दर्शन है। आज प्रभु का आत्मा करे, जो लोग अपने जीवन में दर्शन लेकर स्ट्रेस ले रहे हैं, आपका स्ट्रेस रिलैक्स होगा यीशु मसीह के नाम में। सब बोले हालेलुया। जितनी परेशानियां आपने देखी है, मेरा खुदावंद कह रहा है आप स्ट्रेस ले रहे हैं। जो लोग स्ट्रेस ले रहे हैं, आप खुदा के लिए ले रहे हैं, उसके काम के लिए ले रहे हैं। खड़े हो जाएं अपने स्थान पर।
अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल का नाम है Raman Hans Ministries और नीचे दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज है Raman Hans Ministries. हमारा प्रेयर लाइन नंबर है zero one six zero five zero zero eight zero zero zero.